नमस्ते बच्चों, आज हम गैफी जिराफ और उसके पिता मैनी को कंचों से खेल खेलते हुए देखेंगे एक शाम गैफी और मैनी पार्क में टहर रहे थे तभी मैनी ने एक छड़ी देखी और उसे एक विचार आया गैफी चलो एक खेल खेलते हैं सबसे पहले इस छड़ी को लो और मिट्टी पर जुड़े हुए दस्क वर्ग बनाओ पहले पांच जुड़े हुए वर्ग बनाओ और उनके नीचे पांच और जुड़े हुए वर्गों का एक सेट बनाओ ठीक है पापा इसमें तो बड़ा वज़ा आएगा गैफी ने इस तरह दस जुड़े हुए वर्ग बनाओ जिन्हें फ्रेम कहा जाता है फिर मैणी ने कंचों का एक थैला निकाला ठीक है, अब ये दस कंचे हैं, हम इन फ्रेमों में बारी-बारी से कंचा रखेंगे पहले तुम शुरू करो गैफी गैफी छे कंचे चुनती है और उन्हें एक-एक करके छे फ्रेमों में रखती है इसके बाद मैंनी दो कंचे चुनते हैं और उन्हें एक-एक करके दो फ्रेम में रखते हैं अब मुझे बताओ गैफी कितने फ्रेम में कंचे है गैफी गिंती शुरू करती है मैंने एक, दो, तीन, चार, पांच और छे फ्रेम में कंचे रखे और आगे अपने ये साथ और आठवी फ्रेम में कंचे रखे कुल आठ फ्रेम है जिन में कंचे है बिल्कुल ठीक ग्याफी, हम इसे ऐसे भी देख सकते हैं कि 6 से 2 अधिक 8 होते है बच्चों, आईए 10 फ्रेम का उप्योग करके गिनने का प्रयास करें मेरे पास 10 वर्ग फ्रेम के आगे 7 नमबर लिखा है क्या आप उतने फ्रेम गिन सकते हैं और रंग सकते हैं बहुत बढ़िया, अब 3 और फ्रेमों को रंग दे अब क्या आप गिन सकते हैं कि आपने कुल कितने फ्रेम रंगे हैं बिल्कुल ठीक, दस, साथ फ्रेमों के बाद आपने तीन और फ्रेमों में रंग भरा, जिसका मतलब है कि साथ से तीन अधिक दस होता है, साथ में तीन जोड दस बनते हैं, बच्चों अब आप दस फ्रेम का उपयोग करके गिनने का प्रयास करें, इसके लिए सबसे पहले एक 10 वरगाकार वाला फ्रेम बनाएए, अब इस 10 फ्रेम के आगे 6 नंबर लिखा है, क्या आप उतनी फ्रेम गिन सकते हैं और रंग सकते हैं, अब 4 और फ्रेमों को रंग दे, आप क्या आप गिन सकते हैं कि आपने कुल कितने फ्रेम रंगे हैं, इसका जवाब पता के साथ अपना उत्तर साजा करें बच्चों इस वीडियो में हमने 10 फ्रेम का उप्योग करके गिन्ना सीखा कि अगर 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 कि अगर